ऐसे पालिस करने में एक नमर अच्छा दिखता है नेखिए नावी देखुआ दिखा रहे हैं लेखिए अभी यह बीडी फुगा सकता है विभूगा नहीं यह पालिस करने जाद दिखाते हैं आखमा पकड़ा कर दिये हैं हुआ हुआ है कि कपड़े से किया जाता है पालिस दर्वाजा के साइड नहीं ज़िए इसलिए हम बाहर से करें कि दीवाल नहीं खराब होगा फर्स्ट में बिदिंग कभी घर पे लगवाईएगा तो पालिस करवाने के बाद इसके बाद कार्पेंटर से लगवाईएगा क्योंकि दिवाल भी नहीं खराब होता है द्रवाजे का उसाइड का भी नहीं होता है यह जंगला द्रवाजा सब तो तोटल लगेगा जतना साइड है दिवाल के बगल में है जो चोपकट लगता है जो इससे क्या होता है क्रेक नहीं खुलता है ऐसे बिडिन लगाने से अगर बनवालिएगा आडिया लेना होगा तो हमसे कमेंट में बोड़िएगा तो हम पूरा आपको आडिया देंगे घर में क्या क्या करना रगता है नकड़ी पैसे लगाया जाता है आप अभी अब आप लोग व ठुटिन टोकवा देते हैं पाले ही ठुकवा देते हैं व सिल में लग जाता है जंग लग जाता है खराब हो जाता है पाले sounds देखियाTHE process समप कर दिए हैं पट्टी के बाद घसाई करके प्रत्र करने के बाद देखिए अब इसको फाइनल कर रहे हैं works तोख देंगें तोखने के बाद घइभ को भर देंगे साध में जो जो गैब रहेगा per me time डहाने के बाद लगा देंगे देखिए देखिए पूरा पालिस ही पालिस है देखिए यह सीलर है यह बिडिंग सद्दा है यह पालिस हो गया अचछे में पालिस हो कि अचछे देखिए यह